Hello friends, welcome back to your own channel share market with Ck. आज हम बात करेंगे इन्फोसिस के बारे में। देखिए, इन्फोसिस ने दो दिन पहले बायबैक अनाउंस किया था और जनरली जो बायबैक आया है वो थोड़े अदर जो कंपनियों से, जो दूसरी कंपनियों का बायबैक आया था उनसे थोड़ा सा अलग है। ये ओपन मार्केट बायबैक है। इसके हम लेवल और targets के बारे में बात करेंगे। देखिए, सबसे पहले हम बताना चाहते हैं ये बायबैक ऑफर अमाउंट है 9200 करोड़ का और ये जो बायबैक टाइप है वो ओपन मार्केट टाइप है। ओपन मार्केट मतलब उनको जिस प्राइस पे मिलेगा और करंट मार्केट प्राइस जो भी चल रहा होगा, जब भी ये ऑफर फॉर सेल आएंगे, देखिए जब भी ये बाय बैक करेंगे और जो भी करंट मार्केट प्राइस होगा उस पर ये बाय बैक कर लेंगे। ऐसा नहीं है कि उन्होंने 1750 पर इक्विटी शेयर यहाँ पे लिख के रखा है कि 1750, तो ऐसा नहीं है कि इस लेवल पे बाय करेंगे। आप सोचो कि हम आ, अभी 1300-1400 के लेवल पे अच्छा खासा स्टॉक को बाय कर लेते हैं और फिर 1750 पे ही जैसे ही बाय बैक लाएंगे तो हम बाय बैक कर देंगे, लेकिन नहीं, ऐसा नहीं है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ऐसा मत सोचिए। ये स्टॉक इन्होंने अपर बैंड रखा है, ये 1750 बाय बैक का अपर बैंड है, मतलब इससे ज़्यादा लेवल पे ये बाय नहीं करेंगे। और ओपन मार्केट है, ओपन मार्केट मतलब जिस भी लेवल पे इनको मिलेगा, जितने जब भी इनको बाय बैक करेंगे ये जिस भी लेवल पे मिलेगा ये उस लेवल पे उठा लेंगे, भले वो 1300 हो, 1200 हो, 1400 हो, 1650 हो, और मैक्सिमम अगर हम सोच सकते हैं तो 16.5 तक ही जाएगा। लेकिन ऐसा कुछ नहीं है कि अभी आप खरीद लो करंट मार्केट प्राइस पे तो एकदम से रॉकेट हो जाएगा स्टॉक, बिल्कुल भी ऐसा नहीं है। अदर स्टॉक्स जैसा कि अगर नीचे की तरफ बाय बैक आता है तो स्टॉक फॉल कर जाता है, ऊपर की तरफ आ जाता है स्टॉक रॉकेट हो जाता है, बिल्कुल भी ऐसा नहीं है। ये एक नॉर्मल प्रोसीजर है, इससे मार्केट के मार्केट के अप डाउन पे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, मार्केट के करंट प्राइस पे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। अगर हम बात करेंगे इसके बायबैक ऑफर साइज की तो 14.85% है, ओपन मार्केट है, ये बिल्कुल आपको याद रखना है। 14 अप्रैल को इन्होंने डिक्लेयर किया था। चलिए अगर हम बात करेंगे स्टॉक की किस लेवल पर लेना है, देखिए इन्फोसिस अभी अच्छा खासा रनअप हो चुका है। एक, एक लास्ट ईयर की बात करेंगे तो लास्ट ईयर में देखिए कोरोना के टाइम पे यहाँ पे था, इस लेवल से इसको इस टाइप से जाना था, लेकिन अच्छा खासा रनअप हो चुका है, तो इसमें करेक्शन की ज़्यादा उम्मीद है। हो सकता है ये आपको अच्छा खासा करेक्ट होते हुए नजर आए। ये देखिए वन वीक का चार्ट है, इसमें आपको लास्ट कैंडल दिख रही होगी, अच्छी खासी बेरिश कैंडल नजर आ रही होगी। हो सकता है आपको इससे भी नीचे गिरता हुआ नजर आई ये स्टॉक। तो आपको किन लेवल्स पे लेना है ये हम बताना चाहते हैं। देखिए अगर हम एमएसीडी की बात करेंगे तो एमएसीडी ने यहाँ पे सेल सिग्नल दिया है, आपको दिख रहा होगा यहाँ पे सेल सिग्नल दिया है और सिग्नल लाइन को नीचे की तरफ क्रॉस किया है, जो एक बेरिश सिग्नल होता है। हो सकता है आपको ये स्टॉक अभी और गिरावट में मिले और आपको इन लेवल पे आता हुआ नजर आएगा, तो आप आराम से इस स्टॉक को 1280 के आसपास बाय कर सकते हैं। 1280 से 1300 के आसपास आप बाय कीजिए, फिर आप एक अच्छे लेवल पे इसको बाय कर पाएंगे। तो ये एक ये एक अच्छा खासा लेवल होगा आपको बाय करने के लिए। एमएसीडी क्रॉसओवर दिया है। अगर हम आरएसआई की बात करेंगे तो 45 की है, जो थोड़ी सी बुलिश है, लेकिन आपको ग्राफ में नजर आ रही होगी बिल्कुल नीचे की तरफ जा रही है। आपको यहाँ पे ग्राफ में नजर आ रही होगी बिल्कुल नीचे की तरफ ग्राफ दिखा रहा है आरएसआई का, तो थोड़ी सी वीकनेस तो है स्टॉक में। अगर आपको ये स्टॉक इन लेवल पे मिलता है जहाँ पे ये 100 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है, वहाँ पे एक पेवेट सपोर्ट भी है eleven eighty, twelve eighty eight पे, तो आप मेरे हिसाब से 1280 से 1300 या फिर 1290 के बीच में बाय करेंगे तो आपको एक अच्छी खासी वैल्यूएशन पे बहुत शानदार स्टॉक मिल जाएगा। सबसे पहला मैं टीसीएस को पसंद करता हूँ, टीसीएस के बाद मैं इन्फोसिस को पसंद करता हूँ, इन्फोसिस के बाद फिर मैं रखता हूँ विप्रो को। ये मेरे IT stocks हैं टॉप थ्री। अगर हम ऐसे ही बैंकिंग स्टॉक की बात करूँ तो देखिए बैंकिंग के अपन बाद में बात करेंगे। ये था मेरी तरफ से इन्फोसिस के बाय बैक के बारे में। आपको हमारा वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में जरूर लिख के बताइए। हमें लाइक करें, सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।